तो हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज हम सुगम भारती कक्षा छः और पाठ है हमारा सात। पाठ का नाम है Vraksh nibhata rishta nata। तो इस लेसन के क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो इस लेसन के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। जैसे Vraksh nibhata rishta nata, यानी जो वृक्ष है वो रिश्ते नाते निभाते हैं और वृक्ष हमारे जीवन में बहुत आवश्यक है। यह पर्यावरण को शुद्ध करते हैं और हमें ऑक्सीजन प्रदान करते हैं, इसलिए हमें वृक्ष लगाना चाहिए, उनकी देखभाल करनी चाहिए। तो पहला प्रश्न है हमारा, सही जोड़े मिलाएँ। तो यहाँ पे पहला है जैसे देवदार इमली, तो इसका होगा दादा दादी। पीपल तुलसी यानी पिता माता, और आम खिरनी तो मामा मामी, और महुआ मेहंदी तो इसका भी मामा मामी। और अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर खा, दिए गए शब्दों में उपयुक्त शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जैसे पहला है नीम खालिस्तान सा लेकिन रोगों का त्राता, इसमें दो ऑप्शन है नंद नंदोई और सास ससुर, तो इसका सही ऑप्शन होगा नंद नंदोई। और दूसरा है गुलमोहर खालिस्तान सा जिसकी रंगत हरे उदासी, यानी नाना चाची, तो इसका सही उत्तर होगा चाचा। और तीसरा है अशोक खाली स्थान सा रिश्तों की नया खेता, तो परनाना, अशोक परनाना सा रिश्तों की नया खेता। और चौथा है वृक्ष निभाता आज भी खालिस्तान रिश्ता नाता, तो सामाजिक पारिवारिक, तो इसका तो पारिवारिक वृक्ष, वृक्ष निभाता आज भी पारिवारिक रिश्ता नाता। और अगला प्रश्न है हमारा अति लघु प्रश्न, ऐसे प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में दीजिए। जैसे पहला है, कवि तुलसी को किस रूप में स्मरण करता है? तो कवि तुलसी को माता के रूप में स्मरण करता है, यानी तुलसी हमारी माता है ना। और अगला है, आम से हमारा कौन सा रिश्ता है? तो आम से हमारा नाना सादृश रिश्ता है, यानी नाना सा रिश्ता है। और अगला है, जामुन किस रोग की दवा है? तो जामुन मधुमेह की दवा है, मधुमेह यानी शुगर डायबिटीज। और तो अगला है, अशोक के वृक्ष को परनाना क्यों कहा है? तो अशोक के वृक्ष को परनाना इसलिए कहा है क्योंकि वह काफी पुराना वृक्ष है, इसलिए अशोक को परनाना कहा गया है। अगला प्रश्न है, पौधों के प्रति हमारे क्या कर्तव्य हैं? तो इसका उत्तर है, हमें पौधों की रखवाली करनी चाहिए, समय समय पर पानी और खाद देते रहना चाहिए। और अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीन से पांच वाक्यों में दें। जैसे पहला प्रश्न है हमारा, किन्हीं दो वृक्षों की उपमा किन किन रिश्तों की से की गई है बताइए। जैसे इसका उत्तर है, ये दो वृक्ष हैं पीपल और तुलसी। तो पीपल हमारे पिता के समान है और तुलसी हमारी माता के समान है। अगला प्रश्न है, किन किन वृक्षों से औषधियाँ बनती हैं? तो इसका उत्तर है, निम्न वृक्षों से औषधियाँ बनती जैसे त्रिफला, जामुन, तुलसी। और अगला है, वृक्ष ना हो तो पर्यावरण पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका उत्तर है, वृक्ष की अनुपस्थिति में पर्यावरण में असंतुलित आ जाएगा, कार्बन की अधिक अधिकता, ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी और ऐसा ऐसी स्थिति में मानव जीवन का अस्तित्व ही संकट में पड़ जाएगा। वृक्ष बादल लाते हैं जिससे वर्षा होती है। वृक्ष के नहीं रहने से वर्षा नहीं होगी, पृथ्वी पर विद्यमान सभी नदी नाले सूख जाएंगे। यानी अगर वृक्ष नहीं होंगे तो ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी और जो वृक्ष हैं जो बादल लाते हैं जिससे वर्षा होती है तो वर्षा भी नहीं होगी और तालाब, नदी, कुएं और नाले सूख जाएंगे और पानी की भी कमी हो जाएगी। और अगला प्रश्न है हमारा ऐसे, आओ आनंद उलीचे से कवि का क्या तात्पर्य है? तो इसका उत्तर है, आओ आनंद उलीचे से कवि का तात्पर्य है पेड़ लगाकर खुशियां बांटें। पेड़ पौधे हमारे जीवन में आनंदमय बनाते हैं, हमें पेड़ लगाने चाहिए क्योंकि तभी हमारा जीवन आनंदित होगा। यानी कभी और पेड़ पौधे हमारे जीवन में बहुत आनंदमय हैं और हमें पेड़ लगाना चाहिए। और अगला है, कवि के माध्यम से कब कविता के माध्यम से कवि क्या कहना चाहता है? तो इसका उत्तर होगा, तो कविता के माध्यम से कवि यह बताना चाहता है कि पेड़ हमारे जीवन के अति महत्वपूर्ण अंग हैं। पेड़ पौधे से हमारा पारिवारिक नाता है, अतः ज़्यादा से ज़्यादा पौधों को लगाना चाहिए, उनकी कटाई नहीं करनी चाहिए। पेड़ पौधे जीवनदायी होते हैं, उनको बचाने से हमारी भलाई है। यानी कवि कहता है कि पेड़ पौधे हमारे जीवन के अति महत्वपूर्ण अंग हैं और यह पारिवारिक रिश्ता भी निभाते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ हमें लगाने चाहिए, इनकी सुरक्षा करनी चाहिए और इन्हें काटने से रोकना चाहिए और इन्हें कोई भी हानि नहीं पहुंचानी चाहिए। इसी में हमारी भलाई है। और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित शब्दों के शुद्ध उच्चारण कीजिए, जैसे त्रिफला, औषधियाँ, पारिवारिक, जीवनदायी, नाता, वैध। और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित शब्दों की शुद्ध वर्तनी पर गोला लगाएँ। ऐसे जैसे यहाँ पे लिखा है पीपल तो पीपल, और महुआ महुआ, गुलमोहर तो गुलमोहर, और मधुमेह तो मधुमोह। यह बिल्कुल सही है। और अगला है प्रश्न नंबर छः, उदाहरण के अनुसार स्त्रीलिंग रूप लिखिए। जैसे यहाँ पे लिखा है पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। तो दादा पुल्लिंग है, दादी स्त्रीलिंग, मामा मामी, मौसा मौसी, नाना नानी, चाचा चाची और नंदोई पुल्लिंग और ननंद स्त्रीलिंग। और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, वाक्यों को शुद्ध कीजिए। तो नदियाँ में बड़ा आ गई, तो इसका शुद्ध होगा नदियों में बाढ़ आ गई, तो इसका शुद्ध होगा, देखो ये लिखा नदियों में बाढ़ आ गई। और अगला है ऐसे आप क्या काम करेगा, बच्चों काम कर रहे हैं, कईयों लोगों ने कोशिश की और तुम कब आया। तो इन सब के सही उत्तर होंगे जैसे आप क्या काम करेंगे, बच्चे काम कर रहे हैं, कई लोगों ने कोशिश की है और तुम कब आए। अगला और अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, निम्नलिखित शब्दों के तत्सम रूप लिखिए। जैसे पिता, माता, आम, ससुर, तो इसका उत्तर होगा पितृ, मातृ, आम्र, स्वर, ससुर। तो I hope आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई हो। अगर अगर आप लोग नए हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।